हाय ऑल, मैं इस वीडियो में बताने जाने वाला हूँ आपको Camera Basics. ओके, तो Camera Basics में मैं क्या बताने वाला हूँ कि कैमरा का वर्किंग कैसे होता है, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में कुछ इमेजेस ड्रॉ करके, ताकि आपको समझ में आए एकदम जल्दी से पाँच मिनट में कि कैमरा कैसे ऑपरेट होता है और कैमरा के अंदर क्या-क्या रहता है। तो मैं अभी आपको ये सब बताऊंगा एक छोटा सा नॉर्मल कैमरा ड्रॉ करके। तो हम पिनहोल कैमरा जो बनाते थे वो क्या रहता था, एक छोटी सी एक बॉक्स लेते थे हम, इसको एक छोटा सा होल रहता था या एंड पीछे के साइड एक बटर पेपर रहता था। और क्या होता था फिर, लाइट आता था, ये लाइट इस होल से जाके अंदर गिर जाता था। और इस बटर पेपर पे हमें क्या दिखता था पता है, जैसे कि अभी यहाँ पे कोई पेड़ है तो हमें यहाँ पे दिखता था कि वो उल्टा पेड़ हो गया है। और उल्टा क्यों दिखता है तो आपको समझ में आएगा कि ये जो रेज है ये ऐसे जा रहे हैं, ऊपर वाला नीचे और ये नीचे वाला ऊपर, इसलिए हमें हमेशा यहाँ पे उल्टी इमेज दिखाई देगी। तो यह हमारा था एक नॉर्मल पिनहोल कैमरा। तो अभी हम छोटा सा उसे एडवांस कर देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा हम उसे एडवांस करते हैं, हम उसको लगाते हैं एक लेंस, ठीक है, यहाँ पे डिलीट करते हैं एंड, um, या हम इसको लगाते हैं एक लेंस। ये हो गई मेरी लेंस कैमरा की। हम्म, तो अभी ये लेंस में क्या होगा, जैसे ही लाइट आएगा ओके, तो ये लेंस के थ्रू जाने वाला है और पीछे जाने वाला है। लेकिन इसके पीछे क्या होता है तो हम, मैं ये बताने की कोशिश करता हूँ, ये पीछे अभी बटर पेपर की जगह पे है मेरा एक फ़ोटो सेंसिटिव मटेरियल, जो सिल्वर नाइट्रेट वगैरह यूज़ करते हैं, ओके, जो फिल्म रहती है ना हमारी, यानी हम रोल यूज़ करते थे कोडैक के, आ, तो वो जो है ये basically silver nitrate solid state में लेके उस वो फ़ोटो सेंसिटिव मटेरियल रहता है। फ़ोटो सेंसिटिव मटेरियल मतलब जो उसके ऊपर लाइट गिरने के बाद वो उसके ऊपर रिएक्शन करेगा और उसकी इमेज क्या है वो सामने देने की कोशिश करेगा। तो ये फ़ोटो सेंसिटिव मटेरियल है। तो अभी ये लाइट आएगा लेंस के थ्रू और इसके ऊपर गिरेगा, ओके, ये ऊपर और ये नीचे, ये ऐसे यहाँ पे हमें इमेज मिल जाएगी उसकी। अब ये लेंस मतलब क्या होता है, उसमें बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स रहते हैं एक्चुअली, जैसे कि ये बहुत सारे लेंसेज है, इसमें बहुत सारे ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट्स रहते हैं, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड रहता है वो, ओके, कॉनकेव, कॉन्वेक्स, ऐसे बहुत सारी इसमें ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट्स रहते हैं।
तो अभी ये लेंस के थ्रू जाके मेरे सेंसर के ऊपर मतलब या मेरे फिल्म के ऊपर जा रहा है मेरे फ़ोटो के लिए। लेकिन अभी ये कंटिन्यूस अगर लाइट जाता रहेगा, कंटिन्यूस अगर लाइट यहाँ से जाता ही है जाता ही है, तो उसका यूज़ तो नहीं है, क्योंकि कंटिन्यूसली मेरी इमेज बनती रहेगी, ऐसा तो मुझे नहीं चाहिए। मुझे तो सिर्फ मैं क्लिक करूँगा उसी वक्त मुझे सिर्फ इमेज चाहिए, सही है ना। तो इसके लिए यहाँ पे पिक्चर में आता है एक शटर नाम की चीज़। शटर मतलब क्या रहता है, वो एक डोर रहता है। ओके, तो अभी हम वापस थोड़ा सा ड्रॉ करेंगे। ये हो गया मेरा एकदम नॉर्मल कैमरा डिब्बा, इसके अंदर है मेरी फिल्म। ओके, इसके बाद है ये मेरे अलग-अलग इसके ऑब्जेक्ट्स, जो ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट्स है। और यहाँ पे मेरा एक कुछ तो केसिंग है या फिर जो भी है, ये दरवाज़ा हम इसे बोल सकते हैं, ठीक है। और ये चाहे तो एक ही हो सकता है या फिर ऐसे अलग-अलग जैसे डोर से, डिफरेंट डोर्स है, और ये सब कनेक्टेड रहते हैं। ओके, और यहाँ पे रहता है वो जो है एक शटर का बटन, जो बटन दबाने के बाद ये सब ओपन होने वाला है वो बटन। मतलब हम जब फ़ोटो खींचते हैं तब क्या होता है कि फ़ोटो खींचने के बाद ये जो शटर है वो ऐसे ओपन हो जाता है, और वो ओपन होने के बाद क्या होता है कि मेरा जो लाइट है वो तभी सिर्फ मेरा पास होगा सेंसर के थ्रू। मतलब जब ये ओपन होगा तभी मेरा लाइट सेंसर के थ्रू पास होने वाला है। तो ऐसे हो गया है शटर का काम। तो इससे हमने क्या कंट्रोल किया कि मेरा लाइट सेंसर पे या मेरे फिल्म पे आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। अभी दूसरी बात रहती है वो है कितना अमाउंट लाइट मुझे चाहिए। तो इसके लिए क्या है, तो इसके लिए मेरे लेंस के अंदर एक मैकेनिज़्म रहता है, ठीक है। तो लेंस के अंदर जो मैकेनिज़्म है बेसिकली वो ऐसे वर्क करता है कि यहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड रहता है, इसके लिए मैं अलग सा, आ, वीडियो बनाने वाला हूँ। तो इसमें क्या रहता है, ये अगर मेरा लेंस है तो इसके अंदर ये बहुत सारे ऐसे प्लेट्स रहते हैं। ओके, ये मेटल के रहते हैं या फिर, अ, नॉर्मल, अ, एकदम सस्ता वाला लेंस रहेगा तो नॉर्मल रहेंगे, प्लास्टिक के वगैरह जो भी है। लेकिन जैसे ही यहाँ से मैं अगर ये लेंस घुमाता हूँ तो ये जो बटन है ना, अ, मतलब ये रिंग है ना, ये घूमेगी और ये बड़ी, ये ओपन होगी या फिर क्लोज होगी। अगर ओपन होती है तो ज़्यादा लाइट यहाँ से पास हो जाएगा, ओपन होती है तो क्या होगा, मतलब, आ, ये जो है ये ओपन हो जाएगा ऐसे दोनों साइड से, सही है। तो यहाँ से ज़्यादा लाइट पास होगा। अगर वो क्लोज होती है तो क्या होगा, तो ये जो है ये क्लोज हो जाएगा और बहुत ही कम जगह रहेगी लाइट को जाने के लिए। तो ऐसे वर्क होता है। तो ये हो गया मेरा लेंस का ओपन और क्लोज, जिसकी वजह से मैंने लाइट कंट्रोल किया कि कितना मेरा लेंस मेरा फिल्म पे जा रहा है, और इसको बोलते हैं अपर्चर। ओके, अपर्चर। तो इसके लिए मैं अलग सा वीडियो बनाने वाला हूँ। ये बहुत ही बढ़िया कंसेप्ट है और इसमें बहुत मज़े मज़े है। तो ये हो गया मेरा बेसिक कैमरा, जिसमें मेरा लाइट में कंट्रोल कर रहा हूँ अपर्चर के थ्रू, और यहाँ मैंने शटर बटन लगा दिया। लेकिन अभी आपने देखा होगा कि कैमरा में आई होल रहता है, यहाँ पे तो दिख नहीं रहा है। तो आई होल अभी हम दिखाएंगे वो ऐसे। ओके, तो अभी हम एक यहाँ पे आई होल दिखाने की कोशिश करते हैं। ये सपोज़ आई होल है, तो एकदम नॉर्मल या एकदम बेसिक कैमरा रहता था, उसमें क्या रहता था कि हम यहाँ पे अगर आँख लगा देते हैं, ओके, तो यहाँ से हमें दिखाई देगा सामने वाला सब कुछ, ओके। लेकिन लेंस मेरा कुछ और दिख रही है, मतलब मुझे भी वो दिखाई देगा, लेकिन लेंस थोड़ा सा नीचे है तो वो कुछ और देखेगी, तो एग्जैक्टली मुझे इमेज नहीं दिखाई दे रहा है इसमें। तो इसके लिए क्या हो गया बाद में कि इस कैमरा को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया, और वो मॉडिफाई कैसे कर दिया वो मैं बताने की कोशिश करता हूँ। तो इसमें एक छोटा सा मिरर लगा दिया, हम्म, तो ये मिरर अभी हम रेड से दिखाते हैं। तो ये हो गया मेरा मिरर, हम्म, ये मिरर हो गया। तो ये मिरर, अभी ये लाइट है ना, ये तो शटर बंद है, लाइट तो आएगी वो, वो कैसे आएगी, वो आएगी इसके ऊपर, मिरर के ऊपर आएगी, ओके। तो मिरर के ऊपर से वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी ऊपर, और हमें एग्जैक्ट इमेज यहाँ पे जो मैकेनिज्म रहता है, यहाँ पे प्रिज्म या बाकी कुछ और लेंस लगाई रहती है, और यहाँ से हमें वो दिखता है यहाँ पे कि एग्जैक्टली मेरे, मेरा कैमरा क्या देख रहा है, मेरी लेंस क्या देख रही है। ये एग्जैक्टली देखने के लिए यहाँ पे एक लगा दिया है ये मिरर, ओके। तो ये मिरर जो है इसकी वजह से हमें दिखाई देता है यहाँ पे। जैसे ही मैं शटर बटन जो है, जो शटर बटन मैं प्रेस करता हूँ यहाँ से, तो क्या होता है, ये मिरर है वो ऊपर चला जाता है, मतलब इस पोजीशन में आ जाता है स्ट्रेट। तो उसी वक्त क्या होता है, लाइट जो है अंदर पास होता है, ये शटर भी ओपन होता है, लाइट अंदर पास होता है, और हमें चीज़ मतलब फ़ोटो निकल जाता है। तो जब भी हम शटर बटन दबाते हैं, आपने देखा होगा कि आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, कुछ भी नहीं, अभी तक दिख रहा था लेकिन अभी सब बंद हो जाएगा। तो वो क्यों? क्योंकि वो मेरा जो मिरर है वो ऊपर की तरफ ढकेल देता है और सिर्फ लाइट अंदर पास करता है। सो ये है मेरा बेसिक कैमरा जो SLR बोला जाता है। इसकी वजह से ये जो मिरर है वो उसके ऊपर जो प्रिज्म्स या जो भी चीज़ें लगाई रहती है, जिसकी वजह से हमें यहाँ पे इमेज दिखाई देती है हमारे आई होल से, तो उसको बोलते हैं SLR, मतलब सिंगल लेंस रिफ्लेक्स। ओके, ये हो गया मेरा SLR। और उसको हम DSLR कैसे करेंगे, तो इसमें अभी क्या होता है, ये पीछे का जो मटेरियल है, ओके, ये चेंज कर दिया, तो ये हो गया मेरा अभी फोटो सेंसिटिव मटेरियल। और वो कौन सा है, सेमीकंडक्टर्स यूज़ करके। तो अभी सेमीकंडक्टर्स यूज़ करके फोटो सेंसिटिव मटेरियल होता है तो क्या होता है कि जब भी लाइट इसके ऊपर आता है तो वो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल जनरेट करता है। ओके, तो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल जनरेट करने के बाद उसके थ्रू इमेज बन जाती है और वो हमारे SD कार्ड या फिर CF कार्ड, ओके, इसमें सेव हो जाती है। तो इस तरीके से हमारा ये जो नॉर्मल डिजिटल SLR है वो वर्क करता है। ये बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। आई होप आपको समझ में आया होगा और आपको ये बहुत ही सिंपल तरीका लगा होगा। अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हैं। And thank you so much for watching this video. कोई भी कमेंट है, कोई भी सजेशन है तो डेफिनेटली आप बताइए। Thank you.